हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel is my investment में। आज की इस वीडियो में हम फाइनेंशियल सेक्टर्स के तीन DIAMOND SHARES आपको बताने वाले हैं, जिनको आप लॉन्ग टर्म में अपने पेंशन के हिसाब से, अपने फ्यूचर के हिसाब से या अपने बच्चों के फ्यूचर के हिसाब से खरीद कर भूल जाइए और ये आपको इतना ज़बरदस्त रिटर्न जनरेट करके दे सकते हैं। आपने स्टॉक मार्केट की ऐसी बहुत सारी स्टोरी सुनी होंगी जहां पर पिछले कुछ 20-25 सालों में कई शेयर 50 गुना 100 गुना हुए हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम तीन ऐसे ही शेयर आपके लिए लेकर आए हैं जो आने वाले टाइम में sky is the limit for growth. इन तीनों सेक्टर के शेयर्स जहां पर ये कैटर करते हैं वहां अनलिमिटेड ग्रोथ है। आप किसी भी रेट में इन शेयर को खरीदिए, आपका पैसा बनेगा। फ्रेंड्स, रामदेव अग्रवाल जो मशहूर इन्वेस्टर हैं और मोतीलाल ओसवाल के फाउंडर हैं, वो भी ये बात बोलते हैं कि स्टॉक मार्केट में किस रेट पे आपने खरीदा है वो मैटर नहीं करता, मैटर एक ही चीज़ करती है, आपने क्या खरीदा है। इन्फोसिस, रिलायंस जैसे शेयर जिनकी मार्केट कैपिटल कभी 100-200 करोड़ थी और आज 10 लाख करोड़ से ऊपर है, वहाँ किसी भी रेट में लिस्ट होने के 10-15 गुना होने के बाद भी जिसने शेयर लिया होगा उनका भी पैसा ज़बरदस्त तरीके से बनाया। तो हम ऐसे ही तीन शेयर आपको बताने वाले हैं जो क्वालिटी वाइज जिन पे कोई डाउट ही नहीं कर सकता और जिस सेक्टर में ये शेयर हैं वहाँ ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ अनलिमिटेड हैं। अपने चैनल पर हमने पहले कुछ रिकमेंडेशन दी थी पिछले छः महीनों में। Doctor Lal path lab, Dixon, Rane brake lining, ICICI bank, Tata Motors, endless list है फ्रेंड्स जो हमने आपको गिरावट में खरीदने की सलाह दी थी और ये सारे शेयर लगभग रिकमेंडेड लेवल से दो गुने से ज़्यादा हो चुके हैं। इवन टाटा मोटर्स तो लगभग तीन गुना के आसपास हो चुका है और डिक्सन को भी हम 8000 7000 के लेवल से आपको रिकमेंड करते आ रहे हैं। अगर पोस्ट एडजस्टमेंट देखो तो वहाँ से तीन गुने से ज़्यादा ये शेयर हो चुका है। आज का जो पहला हमारा शेयर है वो CAMS का शेयर है। हाल ही की ये लिस्टिंग है। जब इसका आईपीओ आया था बहुत स्ट्रांगली हमने रिकमेंड किया था कि लिस्टिंग गेन मत देखिए, आप लॉन्ग टर्म गेन देखिए और एक long term compounding growth story है। और फ्रेंड्स देखिए लिस्टिंग से लेके अब तक भी 50-60% से ज़्यादा के रिटर्न ये शेयर दे चुका है। ये जो कंपनी है इसका बेसिकली बिजनेस है म्यूचुअल फंड्स की जो ट्रांजैक्शन आप करते हैं, जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, रिडीम करते हैं, तो उस ट्रांजैक्शन को ये प्रोसेस करता है। इंडिया का सबसे बड़ा रजिस्ट्रार है जो म्यूचुअल फंड की ट्रांजैक्शन को प्रोसेस करता है। 70% का मार्केट शेयर है CAMS के पास में। और आप देखिए किस तरह से म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट के प्रति लोगों का रुझान बढ़ रहा है और किस तरह से वहाँ पर ट्रांजैक्शंस बढ़ रही हैं। इसके अलावा कंपनी जो है रिपोजिटरी का बिजनेस करती है। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा आज की डेट में आप ऑनलाइन इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं तो वो आपको जो है रिपोजिटरी के पास डिपॉजिट हो जाती है, डीमैट फॉर्म में आपको मिलती है, उसको होल्ड करने का काम भी ये कंपनी करती है, उसकी ट्रांजैक्शंस को प्रोसेस करती है। अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड में भी इनके पास लगभग 77 से ज़्यादा क्लाइंट हैं और 16,000 करोड़ के आसपास की AUM है। जिस सेक्टर को ये कंपनी कैटर करती है उसमें अनलिमिटेड ग्रोथ है, क्योंकि आने वाले टाइम में सारे ट्रांजैक्शंस इलेक्ट्रॉनिकली हो रही हैं, जिसको प्रोसेस कैम्स के थ्रू होता है। 70% से ज़्यादा का इनका मार्केट शेयर है। फ्रेंड्स, इसके अलावा ये कंपनी जो है ई के वाई सी को प्रोसेस करती है। म्यूचुअल फंड्स और डीमैट अकाउंट में आपने देखा होगा कि एक बार आपने के वाई सी करा ली, वो कैम्स की वेबसाइट पर प्रोसेस हो जाती है और वही के वाई सी बार बार जो है फैच करते हैं जब जब भी आप कोई नया इन्वेस्टमेंट करते हैं, डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं। सेम प्रोसेस अब लगभग हर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, चाहे वो बैंक हो, एनबीएफसी हो, वहाँ फॉलो हो रहा है, जहाँ C K Y C, centralise K Y C के जो है गाइडलाइंस आ गई हैं। यानी कि अगर आपने एक बैंक में अपनी सी के वाई सी करा ली है तो बार बार हर बैंक में आपको डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होगी, जिस पर बहुत तेज़ी से काम चल रहा है। तो आप समझिए किस तरह की फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी में ये कंपनी जो है कैटर कर रही है, जहां पर अनलिमिटेड ग्रोथ है। फ्रेंड्स, यहाँ पर इस कंपनी के सेल्स और प्रॉफिट पिछले पाँच सालों में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की सी ए जी आर से ग्रो किए हैं। अट्ठारह सौ इकतालीस रुपये इसका करंट जो है प्राइस है और लगभग नौ हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल है। बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है। और जो बेस्ट थिंग कैम्स के बारे में मुझे लगती है, मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया कि एसेट लाइट मॉडल है। एसेट लाइट मॉडल का मतलब है कि इनका जो सेटअप कॉस्ट है वो बहुत कम है, सारी चीज़ इलेक्ट्रॉनिकली है, जैसे IT industry में होता है। बहुत छोटे से एक कमरे के ऑफिस में ये ऑपरेट कर सकते हैं। अगर इनकी सेल्स बढ़ती है तो प्रॉफिट बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ता है, क्योंकि ऑपरेटिंग मार्जिन इनका साठ सत्तर परसेंट से ज़्यादा है। तो आप समझ लीजिए किस तरह की ग्रोथ आने वाले टाइम में इस कंपनी में है। और एंट्री बैरियर है, ये कोई ऐसा बिजनेस नहीं है जहाँ कोई नया प्लेयर तुरंत आ जाए। अगले पंद्रह बीस सालों की एक विजिबल ग्रोथ दिखती है, जिस तरह से डिजिटलाइजेशन पर, टेक्नोलॉजी पर लोग डिपेंड हो रहे हैं, हर चीज़ ऑनलाइन होनी है, स्पेशली म्यूचुअल फंड्स के ट्रांजैक्शंस तो अब जो है सत्तर अस्सी परसेंट से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस ऑनलाइन प्रोसेस हो रही हैं। तो इस स्टॉक को आप जब भी मार्केट ख़राब हो आप अपने रेडार पे रखिए, लिख के रख लीजिए, आपने एक्यूमुलेट करना है और भूल जाना है। ये कोई ऐसे शेयर नहीं है कि एक महीने दो महीने में दस पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे या इंट्राडे चले। ये एक पोर्टफोलियो स्टॉक है, हो सकता है पूरे साल ना चले और फिर अचानक से किसी महीने तीस चालीस परसेंट चल जाए। आपने लेकर भूल जाना है, लॉन्ग टर्म के लिए ये one of the best stock है। दूसरा शेयर एएमसी स्पेस की दिग्गज H D F C A M C है, जो इंडिया की one of the largest AMC है। चार लाख करोड़ के आसपास का इनका ए यू एम है।
H D F C A M C के बारे में, H D F C group के शेयर्स के बारे में बोला जाता है कि इनके फंडामेंटल्स के बारे में बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये इंडिया का one of the best and most efficient management है। फिर भी अगर मैं आपको थोड़ा सा फंडामेंटल्स बताऊं तो 36% से ज़्यादा की रिटर्न ऑन इक्विटी है पिछले तीन सालों में और 30% से ज़्यादा प्रॉफिट ग्रो किया है। अभी भी ए यू एम के फिगर्स आए हैं मार्च 21 के, जो पिछले साल के मुकाबले से काफ़ी बढ़ के आए हैं और लगातार म्यूचुअल फंड में जो है रुझान लोगों का बढ़ रहा है। जिस तरह से एफडी के इंटरेस्ट रेट कम हुए हैं और कैपिटल मार्केट में जैसे टेक्नोलॉजी बेस्ड इनोवेटिव प्रोडक्ट्स आ गए हैं, काफ़ी सारी ऐप आ गई हैं म्यूचुअल फंड में। आज के डेट में टीयर वन टीयर टू सिटीज़ में, इवन रूरल एरियाज़ में भी ज़बरदस्त तरीके से लोगों का रुझान बढ़ा है। तिहत्तर चौहत्तर परसेंट की स्ट्रॉन्ग प्रमोटर होल्डिंग है। प्रमोटर ने जो अपनी होल्डिंग है वो पीछे थोड़ा सिर्फ इसलिए कम की थी सेबी नॉर्म्स को कंप्लाइट करने के लिए। लिस्टिंग के तीन साल के अंदर अंदर आपको पचहत्तर परसेंट से कम करनी होती है। डी आई आईज ने जो है अपनी स्टेक लगभग दो परसेंट के आसपास बढ़ाई है। एफ I S दस परसेंट होल्ड करते हैं, बाकी पब्लिक के पास है। छोटी सी इक्विटी है, पाँच रुपये की फेस वैल्यू है, एक सौ छः करोड़ की इक्विटी शेयर कैपिटल है, इक्कीस करोड़ की बहुत छोटी इक्विटी है। उनतीस सौ सत्तर रुपये की क्लोजिंग है फ्राइडे की बात करें तो ये स्टॉक लगभग तीस परसेंट के डिस्काउंट से अपने ऑल टाइम हाई जो थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है वहाँ से ट्रेड वहाँ पर ट्रेड कर रहा है। लॉन्ग टर्म की बात करूँ तो इससे अच्छा स्टॉक शायद ही आपको कोई मिले जो हर साल आपको पंद्रह बीस परसेंट के सी ए जी आर से ग्रो करके दे सकता है। यानी स्टॉक हर तीन साढ़े तीन चार साल में डबल होने का पोटेंशियल रखता है। अगर आप इसको अगले आठ दस साल के लिए खरीद सकते हैं तो sky is the limit for this sector to grow. इसके अलावा एक और ए एम सी लिस्टेड है निप्पॉन, उस पर भी आप देख सकते हैं, वो भी शेयर बहुत बढ़िया है। U T I A M C पे हम शुरू से ही अवॉइड की रेटिंग आपको देते आए हैं। तीसरा शेयर है S B I card. Friends, इस शेयर को जब ये लिस्ट हुआ था तो कोरोना पैंडमिक टॉप पर था, ख़राब लिस्टिंग हुई, नीचे के लेवल देखने को मिले। हमने अपने चैनल पे छः सौ रुपये से ये शेयर रिकमेंड किया और ग्यारह सौ का हाई इसने बनाया है। इंडिया का second largest credit card issuer है, उन्नीस परसेंट से ज़्यादा का मार्केट शेयर है और क्रेडिट कार्ड की जो स्पेंडिंग है पिछले पाँच सालों में बत्तीस परसेंट के सी ए जी आर से ग्रो कर रही है। तो आप सोच लीजिए किस तरह का रिवेन्यू इस सेक्टर को जो है आने वाले टाइम में रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिल सकती है। क्रेडिट कार्ड के पेमेंट को कैटर करने वाली जो ऐप है क्रेड, उसकी मार्केट वैल्यूएशन सोलह सत्रह हज़ार करोड़ रुपए आंकी जा रही है। और एस बी आई कार्ड तो फुल फ्लैज इंडिया की one of the largest credit card issuer and payment processor service को चलाता है, जिसके पास इंडिया की सबसे बड़ी ब्रांड को ये ऑन करता है। फ्रेंड्स, ये जो स्पेशली कोरोना पैंडमिक के बाद भी और टेक्नोलॉजी ने जिस तरह से स्विच किया है, जिस तरह से ऐप बेस्ड सर्विसेज आई है, क्रेडिट कार्ड की स्पेंडिंग जिस तरह से बढ़ी है, उसका कोई जवाब ही नहीं है और आने वाले टाइम में ग्रोथ इंटैक्ट है। इसके अलावा जो उनके फ्रेश इशुएंस है वो ऑलमोस्ट प्री कोविड लेवल पर आ चुके हैं। स्टॉक नौ सौ तिरसठ के आसपास ट्रेड कर रहा है, ग्यारह सौ रुपये के आसपास का ऑल टाइम हाई बना चुका है। यहाँ पर इस शेयर को हर गिरावट में आंख बंद करके ले लीजिए। This is a share is a long term compounding machine जो 20, 25, 30 परसेंट के सी ए जी आर से ग्रो कर सकता है और वही स्टोरी एप्लीकेबल है, हर तीन चार साल में डबल होने का पोटेंशियल रखता है। और फ्रेंड्स यहाँ पर जो अर्निंग विजिबिलिटी है वो अगले आठ दस पंद्रह साल की इंटैक्ट है। ये कोई ऐसा सीजनल शेयर्स नहीं है जो मैंने आपको बताए हैं कि आप आज लो, आज चल रहे हैं, उसके बाद ठंडे बस्ते में चले गए और सेक्टर भी आज लाइमलाइट में कल नहीं रहेगा। ये एक जो है विजिबल ग्रोथ वाला सेक्टर है। आप पेशेंस के साथ होल्ड करें, इनमें दो चार दस महीने या दो चार दस दिन या इंट्राडे में रिटर्न एक्सपेक्ट ना करें, सिर्फ लीजिए और भूल जाइए, रेडार पे लिख के छोड़ दीजिए। जिस दिन मार्केट खराब हो अपन ने यही शेयर लेने हैं। क्रेडिट कार्ड की स्पेंडिंग्स रूरल एरिया में, सेमी अर्बन एरियाज में लगातार बढ़ रही है, लोगों में अवेयरनेस बढ़ रहा है। ये तीनों ही शेयर ऐसे हैं जिनका पेनिट्रेशन जो है रूरल एरिया में और टीयर वन टीयर टू में जिस तरह से बढ़ेगा, जिस तरह से मेट्रो कल्चर अडॉप्ट हो रहा है, गांव-गांव में ब्रॉडबैंड इंटरनेट आ रहा है, इन तीनों का जो पोटेंशियल है वो बहुत ज़बरदस्त है। आप लीजिए और भूल जाइए और ज़बरदस्त पोर्टफोलियो बना के रखिए, आपका पैसा कई गुना लॉन्ग टर्म में हो जाएगा। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इन तीनों शेयर्स को लेकर हो, इस वीडियो को लेकर हो, please free feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ईज My Investment को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.